नमस्कार, ये jufa है। jufa को आयुर्वेद में यूनानी पद्धति में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। ज़्यादातर दवाइयों में के रूप में इसको शरबत के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाता है। बहुत सी ऐसी दवाइयाँ भी हैं जिनका वटी के रूप में, पाउडर के रूप में या हिम के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है, मगर ज़्यादातर दवाइयों में शरबत के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाता है। jufa के जो फूल होते हैं ना, वो नीले और बैंगनी रंग के होते हैं। jufa के जो बीज होते हैं वो बादामी रंग के होते हैं। अब मैं आपको इसकी मात्रा बता देता हूँ। इसकी मात्रा होती है डेढ़ ग्राम से तीन ग्राम तक। कहने का मतलब चौथाई चम्मच से आधा चम्मच तक आप सुबह शाम पाउडर के रूप में अगर इसका इस्तेमाल करते हैं तो गर्म पानी के साथ सुबह शाम भोजन के पहले या भोजन के बाद अपनी बीमारी के अनुसार इसका इस्तेमाल करके लाभ उठा सकते हैं। अगर आप इसका काढ़ा बना के पीना चाहते हैं तो चौथाई चम्मच से आधा चम्मच पाउडर लेके एक कप पानी में डाल के अच्छे से उबालें और उबल उबल के पानी जब आधा कप रह जाए उसे नीचे उतार के ठंडा होने पर छान के स्वाद अनुसार देसी खांड, मिश्री या शक्कर या गुड़ जो भी आपको पसंद है वो उनमें से कोई एक चीज़ मिला के आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको लेने का सही समय क्या है? ज़्यादातर बीमारियों में इसे सुबह शाम इस्तेमाल किया जाता है। कुछ बीमारियों में दिन में तीन बार भी दिया जाता है और कुछ बीमारियों में एक दिन में एक बार भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। ज़्यादातर बीमारियों को एक से तीन महीने में ये नष्ट कर देता है, मगर कुछ बीमारियां ऐसी हैं जिनमें लंबा समय मान के चलिए तीन से छः महीने तक का समय लग जाता है उसको पूर्ण रूप से नष्ट करने में। इसको लगातार लेने से किसी प्रकार का कोई साइड इफेक्ट नहीं होता, ना ही इसकी किसी प्रकार की आदत पड़ती है। जिन लोगों का कफ प्रकृति वाला शरीर है और उनका किसी कारणवश कफ बढ़ गया है, कफ बढ़ के उनका दोष में बदल गया है, जिससे उनको हमेशा गले में खराश बनी हुई रहती है और पेट में भारीपन बना हुआ रहता है, क्योंकि कफ वृद्धि होती है तो पाचन अग्नि मंद हो जाता है और शरीर में कमजोरी दिन प्रतिदिन बढ़ती चली जाती है। तो उन लोगों को कहना चाहूँगा कि सौंठ, अदरक का सुखा के जो सुखाया जाता है उसे सौंठ कहा जाता है। सौंठ 50 ग्राम ले और jufa 50 ग्राम लेके दोनों को पीस के पाउडर बना ले। आधा चम्मच पाउडर सुबह, आधा चम्मच पाउडर शाम को गुनगुने पानी के साथ लेना शुरू कर दें। कुछ ही समय में आपका बढ़ा हुआ जो कफ दोष है वापस घटकर कफ प्रकृति में बदल जाएगा और आप पूर्ण रूप से स्वस्थ हो जाएंगे। और आपके यहाँ पे या मान लीजिए शरीर में कफ जो वृद्धि है वो भी प्रकृति में बदल जाएगी। जिन लोगों को कान बहता है, कान के पर्दे में छेद हो गया और कान बहता है और वो जो मवाद है उनके कान के अंदरूनी परत में हड्डियों को खराब करता चला जा रहा है, होता क्या है कि ये नज़ला जो है ना, हमारा पुराना नज़ला बिगड़ जाने से या कई बार कई लोगों को चोट या अन्य बहुत ऐसे कारण होते हैं जिसकी वजह से उनके कान में पस बनने लग जाती है और पर्दे को गला देती है और पर्दा गलने से वो पस बाहर निकलने लग जाती है। तो उन लोगों को कहना चाहूँगा कि jufa का काढ़ा बना के सुबह शाम उस काढ़े से धोएं, आपके लिए बहुत अच्छा लाभकारी होगा। और दूसरे नंबर में jufa का पाउडर आप मुलेठी के साथ, मुलेठी 50 ग्राम और jufa 50 ग्राम और 10 ग्राम काली मिर्च लेके इसको पीस के पाउडर बना लें। जब पाउडर बन जाए, चौथाई चम्मच पाउडर एक चम्मच शहद में मिला के सुबह शाम चाटें। ऐसा करने से कान के पर्दे के पास जो आपके मवाद बनती है ना, वो बननी बंद हो जाएगी और आपके कान के अंदर से जो मवाद आता है उसकी शिकायत भी पूर्ण रूप से नष्ट हो जाएगी। जिन लोगों का वात प्रकृति वाला शरीर है और उनका खान पान, रहन सहन या अन्य किसी कारण से उनका वात बढ़ गया है, दोष में बदल गया है और हमेशा पेट में भारीपन, गैस बनी रहती है, पेट में दर्द तंग करता है, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि रासना पत्ती 50 ग्राम, सौंठ 50 ग्राम, jufa 50 ग्राम, तीनों को लेके पीस के पाउडर बना लें। एक चम्मच पाउडर एक कप पानी में डाल के किसी बर्तन में अच्छे से डाल के पकाएं और जब अच्छे से उबल उबल के पानी आधा कप रह जाए उसे नीचे उतार के छान के ठंडा होने पर उसमें स्वाद अनुसार सेंधा नमक या शहद दोनों में से कोई एक चीज़ मिला के सुबह शाम खाना खाने के एक घंटे बाद इस्तेमाल करने से बढ़ा हुआ जो वात दोष है ना, वापस वात प्रकृति में बदल जाएगा और आप पूर्ण रूप से ठीक हो जाएंगे। जो नज़ले से परेशान रहते हैं, नज़ले से परेशान जो लोग हैं उनको क्या होता है, लक्षण के रूप में माथा, नाक, गला और फेफड़ा एकदम जाम सा रहता है, हमेशा परेशान रहते हैं और नज़ले से छुटकारा पाना चाहते हैं। कई लोगों को छींकें आती हैं, सांस लेने में तकलीफ होती है और हमेशा भारीपन रहता है और उनका हमेशा किसी का एक नाक, किसी का दो नाक, दोनों नाक बंद पाए जाते हैं। तो उनका क्या होता है कि ये गर्म सर्द बिगड़ने के कारण नज़ले की शिकायत होती है। उन लोगों को कहना चाहूँगा कि जो लोग नज़ले से परेशान हैं जी, आप मुलेठी 50 ग्राम लीजिए, jufa 50 ग्राम और गुलबनक्सा 50 ग्राम और सफ़ेद मिर्च 10 ग्राम लेके पीस के पाउडर बना लें। आधा चम्मच पाउडर सुबह, आधा चम्मच पाउडर शाम को किसी बर्तन में डाल के उसमें एक कप पानी डालें और अच्छे से उबालें। उबल उबल के जब पानी आधा कप रह जाए उसे नीचे उतार के हल्का गुनगुना रह जाए तभी छान ले और जैसे ही छाने उसमें स्वाद अनुसार शहद मिला के पहले कोशिश करें उसकी भाप लें।
मुंह से भाप लें और नाक से छोड़ें। ऐसा करने से बहुत जल्द नज़ले की शिकायत दूर होती चली जाएगी और आप अपने आप को पूर्ण रूप से स्वस्थ महसूस करेंगे। जिन लोगों के चेहरे पे, हाथों पे, पैरों पे या शरीर के एक अंग में या शरीर के सर्वांग अंग, सभी अंगों में सूजन की शिकायत है, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि पुनर्वा की जड़ 50 ग्राम, jufa 50 ग्राम और गोखरू 50 ग्राम लेके पीस के पाउडर बना लें और जब पाउडर बन जाए तो आधा से एक चम्मच पाउडर एक कप पानी में डाल के उसे पानी लेकिन गर्म लेना है, एक कप पानी गर्म लेना है, किसी बर्तन में डाल के और आधा से एक चम्मच पाउडर डाल के उसे रात को ढक्कन ढक के छोड़ दें। सवेरे उठें, उस पानी को कपड़े से छान के उस पानी को सुबह खाली पेट पीना शुरू कर दें। तो आपको किसी भी कारण से अगर शरीर के एक अंग में या सभी अंगों में सूजन की शिकायत तंग करती है तो उसकी शिकायत से आपको छुटकारा मिल जाएगा और आप पूर्ण रूप से स्वस्थ हो जाएंगे। जिन लोगों के पेट में बार-बार कीड़े बन जाते हैं और पेट में कीड़े की वो तरह-तरह की दवाइयाँ खाते हैं, तो वो क्या लक्षण के रूप में बताते हैं पेशेंट जी, मुंह से बात करते हैं ना तो थूक निकलता है, या मान लीजिए मुंह से यहाँ से सोते समय लार आती है, या रात को सोते समय ऐसे दांत कीसते हैं, ज़्यादातर भी बच्चे करते हैं, या गुदा द्वार पे कीड़े काटते हैं, या पेट में दर्द की शिकायत होती है, या भूख खत्म हो जाती है, भूख ज़्यादा लगने लग जाती है। कई लोगों को ज़्यादा भी लगने लग जाती है, कईयों की भूख खत्म भी हो जाती है, तो बहुत परेशान होते हैं, ऐसी क्या दवाई खाएं जिससे कि पेट के कीड़े नष्ट हो जाएं, क्योंकि जो भी ताकत बनती है वो कीड़े खा जाते हैं। तो उन लोगों को कहना चाहूँगा कि वायवड़िंग आती है वो लेके 50 ग्राम और jufa 50 ग्राम लेके हरड़ का छिलका 50 ग्राम लेके पाउडर बना लें। एक चम्मच पाउडर रात को गुनगुने पानी से लेना शुरू कर दें। एक दिन में एक ही बार लेना शुरू कर दें और खाना खाने के एक घंटे बाद लें। रोजाना ऐसा करने से पेट में, आंतों में कहीं भी अगर आपके कीड़े की शिकायत है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगे। जिन लोगों को ठंड बार-बार लग जाती है या बार-बार जुकाम लग जाता है, नज़ला क्या होता है, नज़ला अंदर रहता है, जुकाम गिरता है, जुकाम से परेशान जो लोग होते हैं बार-बार नाक बहता है और सामने वाले से बात करने में भी बहुत ज़्यादा परेशानी होती है क्योंकि उनका बार-बार नाक बहता रहता है। वो कहते हैं जी ऐसा क्या करें जिससे कि हमें जुकाम से परेशानी से छुटकारा मिल जाए, क्योंकि जुकाम हो गया माथा, आँख, नाक, बालों को, गले को, फेफड़ों को खराब करता चला जाता है और ज़्यादा पुराना हो जाए तो ये अंदर के अंगों को बेकार करना शुरू कर देता है। तो उन लोगों को कहना चाहूँगा कि आप पोषक दाना आता है वो लें 100 ग्राम, jufa ले 100 ग्राम और हल्दी साबुत ले 100 ग्राम और सफ़ेद मिर्च लें 10 ग्राम। इन सभी को लेके पीस के पाउडर बना लें और पाउडर जब बन जाए, एक चम्मच पाउडर गुनगुने पानी के साथ या गाय के गुनगुने दूध के साथ लेना शुरू कर दें। रात को सोते समय रोजाना लेना शुरू कर दें तो कुछ ही समय में बार-बार होने वाले जुकाम से आपको छुटकारा मिल जाएगा। जिन लोगों को खांसी की शिकायत है, चाहे खांसी सूखी आ रही है या चाहे बलगमी आ रही है, तो परेशान तो बहुत करती है। खांसी से परेशान लोगों को कहना चाहूँगा कि अलग-अलग दवाई खाने की ज़रूरत नहीं है। मुलेठी 50 ग्राम लेनी है, गुलबनक्सा 20 ग्राम लेना है, jufa 20 ग्राम लेना है। इनको ला के पीस के पाउडर बना लें और एक चम्मच पाउडर को किसी बर्तन में डालें और एक कप पानी डाल के अच्छे से उबालें। उबल उबल के पानी जब आधा कप रह जाए उसे तुरंत छान लें। छानने के बाद उसको कपड़े से छानें और छानने के बाद तुरंत उसे नाक से सांस लें और मुंह से छोड़ें। इस तरह जैसे ही वो थोड़ा सा ठंडा हो जाए उसमें शहद मिला के चाय की तरह या देसी खांड मिला के चाय की तरह पीने से किसी भी प्रकार की खांसी से छुटकारा मिल जाता है और रोगी पूर्ण रूप से स्वस्थ हो जाता है। इस काढ़े का इस्तेमाल सुबह शाम आप कर सकते हैं खाना खाने के एक घंटे बाद, और कोशिश करें कि जब इस काढ़े का इस्तेमाल करें तो आधे घंटे तक कुछ अन्य चीज़ को ना खाएं। जो लोग बुखार से परेशान है, कफ ज्वर है या पित्त ज्वर है या वात ज्वर है या मान लीजिए किसी भी कारण से अगर आपको शरीर में बुखार रहता है, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि आप 20 ग्राम नेपाली चिरैता, 20 ग्राम सूखे गिलोय और 20 ग्राम गुलबनक्सा और 20 ग्राम jufa, इन चारों चीज़ों को ला के पीस के पाउडर बना लें। एक चम्मच पाउडर लेके किसी बर्तन में डाल के एक कप पानी डालें और उसे अच्छे से उबलने दें। उबल उबल के जब पानी आधा कप रह जाए उसे नीचे उतार के छान के उसमें स्वाद अनुसार देसी खांड या धागे वाली मिश्री दोनों में से कोई एक चीज़ का पाउडर मिला के सुबह दोपहर शाम दिन में 3 बार या 2 बार बुखार के अनुसार, अगर आपको बुखार ज़्यादा तंग करता है तो दिन में 3 बार इसका इस्तेमाल करें। अगर बुखार आपको कम तंग कर रहा है तो दिन में 2 बार इसका इस्तेमाल करें। भोजन के बाद इस्तेमाल करने से आपके शरीर में किसी भी कारण से अगर बुखार तंग कर रहा है, चाहे वो बैक्टीरिया, वायरस या फंगस या आपके सप्त धातुओं में दोष बढ़ जाने के कारण या शरीर के अंगों में दोष बढ़ जाने के कारण या शरीर के अंदरूनी बाहरी अंगों में किसी भी प्रकार की विकृति आने के कारण आपको बुखार तंग कर रहा है, तो उससे आपको बहुत जल्द छुटकारा मिल जाएगा। जिन लोगों की पाचन शक्ति बहुत कमज़ोर हो रही है, वो कहते हैं जी हमारी पाचन शक्ति बहुत बेकार रहती है, तो उन लोगों को कहना चाहूँगा कि पाचन शक्ति को बढ़ाने के लिए jufa 20 ग्राम लेके उसका पाउडर बना लें और आधा चम्मच पाउडर लेके किसी बर्तन में डालें, एक कप पानी डालें और उसमें 2 दाने मुनक्का के बीज निकाल के फेंक दें और वो मुनक्का डाल के अच्छे से उबालें।
उबल उबल के जब पानी आधा कप रह जाए उसे नीचे उतार के छान के उसमें आधा नींबू निचोड़ के और स्वाद अनुसार उसमें देसी खांड मिला के चाय की तरह पीने से पाचन शक्ति बढ़ जाती है और खाया हुआ भोजन जल्दी पच जाता है और पेट में भारीपन, गैस की समस्या भी दूर हो जाती है। जिन लोगों के बार बार गले में इन्फेक्शन होता रहता है, चाहे फेरेंजाइटिस हो, टॉन्सिलाइटिस हो, किसी प्रकार से भी वो परेशान रहते हैं, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि कायफल आती है, कायफल की छाल बोलते हैं हम उसे। कायफल आपने लेना है 50 ग्राम, jufa लेना है 50 ग्राम और मुलेठी लेनी है 50 ग्राम। तीनों को लेके पीस के पाउडर बना लें और आधा से एक चम्मच पाउडर एक कप पानी में डाल के अच्छे से उबालें। उबल उबल के पानी जब आधा कप रह जाए उसे नीचे उतार के छान के उसमें स्वाद अनुसार देसी खांड या शहद या सेंधा नमक, तीनों में से कोई एक चीज़ मिला के आप धीरे धीरे चाय की तरह पिए। इससे गले में किसी भी प्रकार से अगर आपको संक्रमण हो रहा है जिसकी वजह से आप बहुत परेशान रहते हैं, चाहे सर्द गर्म के कारण, चाहे अन्य बैक्टीरिया, वायरस या फंगस के कारण, या चाहे आपका डाइजेशन खराब होने के कारण बार बार गले में दिक्कत हो रही है, तो आपको बहुत जल्द आराम मिलेगा और आप पूर्ण रूप से स्वस्थ होते जाएंगे। जो लोग दमे से परेशान हैं, दमे से परेशान लोगों को मौसम बदलने पे, धूल से, धुएं से एकदम परेशानी हो जाती है, सांस बढ़ जाता है उनका, सांस लेने में तकलीफ होती है, खांसी की शिकायत तंग करती है, तो उन लोगों को कहना चाहूँगा कि आप परेशान मत होइए। jufa 50 ग्राम, गुलबनक्सा 50 ग्राम, सोमलता की जड़ 50 ग्राम लेके अच्छे से पीस के पाउडर बना लें। पाउडर बना के आधा चम्मच पाउडर लेके किसी बर्तन में डालें और एक कप पानी डाल के उसे अच्छे से उबालें। उबल उबल के पानी जब आधा कप रह जाए उसे नीचे उतार के छान के उसमें स्वाद अनुसार शहद मिला के पीने से asthma की शिकायत दूर होती चली जाती है। ये बहुत बार परीक्षित है और इसका इस्तेमाल करने से बहुत अच्छा लाभ भी मिलता है। जिन लोगों का लीवर ठीक ढंग से काम नहीं कर रहा, लीवर के ऊपर फैट जमा हो गया है, लीवर में इन्फेक्शन पैदा हो गया है, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि कुटकी, जिसे हम कड़ू के नाम से जानते हैं, वो 50 ग्राम लें, jufa 50 ग्राम ले, सूखी गिलोय 50 ग्राम ले, हरड़ का छिलका 50 ग्राम ले। इन सभी को लेके पीस के पाउडर बना लें और एक चम्मच पाउडर सुबह, एक चम्मच पाउडर शाम को गुनगुने पानी के साथ खाना खाने के एक घंटे बाद लेना शुरू कर दें। तो बहुत जल्द जो आपके लीवर में इन्फेक्शन है या लीवर में फैट जमा हो गया है या लीवर में सूजन है या लीवर अपना काम ठीक ढंग से नहीं कर पा रहा, उन सभी रोगों से आपको धीरे धीरे छुटकारा मिलता चला जाएगा और आप पूर्ण रूप से स्वस्थ होते चले जाएंगे। जिन लोगों को बार बार शरीर में जगह जगह फोड़े फुंसी निकलते रहते हैं और बार बार वो मवाद वाले फोड़े होते रहते हैं और वो बहुत ज़्यादा दर्द और कई बार तो उसके इन्फेक्शन से बुखार भी हो जाता है, चलने फिरने उठते बैठते समय बहुत ज़्यादा दर्द करते हैं, तो ऐसे में jufa 50 ग्राम और मंजिष्ठ 50 ग्राम, खदिर की छाल 50 ग्राम, इन तीनों को ला के पीस के पाउडर बना लें और एक चम्मच पाउडर लें और एक कप गर्म पानी किसी बर्तन में डाल के उसमें वो पाउडर मिला के ढक्कन ढक के छोड़ दें। सवेरे उठे, सुबह खाली पेट उस पानी को कपड़े से छान के पीना शुरू कर दें। इसे jufa का हिम कहा जाता है, jufa आदि हिम। इसका इस्तेमाल करने से शरीर में क्या होता है कि हमारे जो कफ दोष दूषित हो जाता है और साथ में उससे क्या बार बार जगह जगह वो मवाद के रूप में इकट्ठा होके कहीं ना कहीं से फोड़े के रूप में निकलता रहता है, तो उसकी समस्या दूर हो जाती है और दूषित खून भी हमारा शुद्ध होता चला जाता है। दूषित चमड़ी, दूषित कफ भी हमारा पूरी तरह से साफ होता चला जाता है, जिससे बार बार होने वाले फोड़े फुंसी से हमें छुटकारा मिल जाता है। जिन लोगों को nervous system से संबंधित रोग तंग कर रहे हैं, जैसे पार्किंसंस रोग तंग कर रहा है और उनको चलने में फिरने में लड़खड़ाहट महसूस होती है, अपना काम करने में कंपन महसूस होती है, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि रासना पत्ते 50 ग्राम, jufa 50 ग्राम और अश्वगंधा की जड़ 50 ग्राम ला के पीस के पाउडर बना लें। एक चम्मच पाउडर लेके एक गिलास गाय के दूध के साथ रोजाना सुबह शाम गर्म गाय का दूध, जो गाय का दूध गर्म करके उसके साथ इस्तेमाल करने से जो पार्किंसंस रोग की शिकायत है या nervous system जिनका ठीक ढंग से काम नहीं करता, तो उन लोगों की समस्या दूर होती चली जाती है और पूरी तरह से वो स्वस्थ हो जाते हैं। जिन लोगों को मिर्गी की शिकायत है या हिस्टीरिया की शिकायत है, कहीं भी एकदम दौरा पड़ता है और उनके परेशानी हो जाती है, दांत बीस जाते हैं, हाथ पैर अकड़ जाते हैं और एकदम बेसुध होके चोट लग जाती है। कई तो बड़े बेकार केस भी देखे जाते हैं कि ऊपर से गिर गए, रीढ़ की हड्डी टूट गई, बहुत बहुत परेशानी होती है। तो उन लोगों को कहना चाहूँगा कि आपके लिए jufa का इस्तेमाल करना बहुत फ़ायदेमंद है, क्योंकि ये कृमि को ख़त्म करने में लाभकारी है, गांठ को पूरी तरह से नष्ट करने में लाभकारी है और सबसे बड़ी बात ये nervous system को ठीक करने में बहुत ज़्यादा लाभकारी होता है। तो इसका कैसे इस्तेमाल करना है आपने ये बता देता हूँ। ब्रह्मी की घास 50 ग्राम लेनी है, सर्पगंधा की जड़ आपने 20 ग्राम लेनी है और jufa 50 ग्राम लेना है। इनको लेके पीस के पाउडर बनाना है। इसका ना आप दो तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका नस्य क्रम के रूप में भी कर सकते हैं और खाने के रूप में भी कर सकते हैं। तो पहले मैं आपको खाने वाली दवाई के रूप में इस्तेमाल करना बता देता हूँ। इसका इस्तेमाल आपने जो पाउडर बनाया है ना, वो पाउडर आधा चम्मच सुबह शाम गर्म पानी के साथ या गाय के गुनगुने दूध के साथ लेना शुरू कर दें। ज़्यादातर रोगी को हम कहते हैं जी गाय के गुनगुने दूध के साथ आप इस्तेमाल करें सुबह शाम खाना खाने के एक घंटे बाद। ये तो हो गया खाने में इस्तेमाल। अब इसका आप नस्यक्रम के रूप में कैसे इस्तेमाल करेंगे ये भी बताया। तो जो पाउडर आपने बनाया वही पाउडर, उसी पाउडर में से 10 ग्राम तोल के पाउडर ले लें और पूरे 40 एम एल के करीब आप तिल का तेल लें, तिल का सफ़ेद तिल का तेल लेके आप उसको किसी बर्तन में डाल के अच्छे से पकाएं। जब अच्छे से पक जाए तिल का तेल, उसको छान के कपड़े से किसी बर्तन में डाल के रख ले, कभी ज़िंदगी में ख़राब नहीं होगा, क्योंकि इसमें किसी प्रकार का प्रेजर्वेटिव नहीं है और ये खुद ब खुद एक प्रेजर्वेटिव है जो किसी प्रकार का नुकसान भी नहीं करता। क्योंकि प्रेजर्वेटिव जब डालते हैं हम तो हमारे शरीर में तरह तरह के रोग उत्पन्न हो जाते हैं। तो इसमें किसी प्रकार का प्रेजर्वेटिव नहीं है, बल्कि ये खुद नेचुरल प्रेजर्वेटिव है। पहले के लोग क्या करते थे, जब उनको किसी चीज़ को रखना होता था ना, जैसे मान लीजिए कि तो कोई भी चीज़ उसको तेल में डुबो के रख देते थे तो वो जल्दी से ख़राब नहीं होती थी, बल्कि उसके गुण धीरे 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 तेल में आते रहते थे और तेल में वो तेल भी इस्तेमाल हो जाता था। तेल, घी, शहद, ये चीज़ों को संभाल के रखने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। ये तो बहुत बड़ा टॉपिक हो जाएगा, तो खैर यहीं पे हम जो तेल बनाया ना आपने, उस तेल को रुई की सहायता से, किसी ड्रॉपर की सहायता से तीन बूंद नाक में डालें और खींचे, तीन बूंद डालें और खींचे। ऐसा करने से क्या होगा कि नस्य क्रम के रूप में जब हम इसका इस्तेमाल करते हैं तो एक्यूप्रेशर का काम करेगा, जिससे हमारी ये सारी nervous system ठीक ढंग से काम करेगी और हमें मिर्गी और हिस्टीरिया की बीमारी से छुटकारा दिला देगी। jufa के आपको मैंने इतने सारे फ़ायदे बताए, तो कुछ इसके नुकसान हैं वो भी बताए। तो इसको ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में मत इस्तेमाल करें। अगर आप इसका ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल करते तो और कुछ नहीं, इससे एक या दो दस्त आपको तंग करेंगे। इसलिए कहते हैं ना, अति हर चीज़ की नुकसानदायक होती है और कोई इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। इसलिए मैं कहूँगा कि आप उचित मात्रा में उचित अनुपान के साथ इसका इस्तेमाल करके लाभ उठाएं और अपनी बीमारी से छुटकारा पाएं। और आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो में कुछ और लेके मिलता हूँ। धन्यवाद।